PREM ROG हिंदी film समीक्षा। PREM ROG 1982 में आई एक हिंदी म्यूजिकल रोमांटिक ड्रामा है, जिसका निर्देशन RAJ KAPOOR ने किया है, जिसकी पटकथा Jainendra Jain और Kamna Chandra ने लिखी है। film एक महिला के लिए एक आदमी के प्यार की कहानी बताती है, जो एक उच्च स्थिति वाली विधवा है। इस film ने RAJ KAPOOR की सामाजिक विषयों पर वापसी को चिन्हित किया। PREM ROG 30 जुलाई 1982 को रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी व्यावसायिक सफलता के रूप में उभरी, जो 1982 की दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली film बन गई। इसे अपने निर्देशन, कहानी, पटकथा, साउंड ट्रैक, छायांकन और कलाकारों के प्रदर्शन के लिए व्यापक आलोचनात्मक प्रशंसा मिली, विशेष रूप से कोल्हापुरे के प्रदर्शन के लिए निर्देशित प्रशंसा के साथ। तीसवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में PREM ROG को सर्वश्रेष्ठ film, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री सहित प्रमुख 12 नामांकन प्राप्त हुए और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री सहित अग्रणी 4 पुरस्कार जीते। इन वर्षों में PREM ROG ने राज, ऋषि और कोल्हापुरे के करियर के सर्वकालिक क्लासिक का दर्जा हासिल किया है। RISHI KAPOOR द्वारा अभिनीत देवधर एक गरीब अनाथ है, जिसकी बचपन में PADMINI KOLHAPURE द्वारा अभिनीत मनोरमा के साथ एक चुंबकीय दोस्ती थी, जो SHAMMI KAPOOR द्वारा अभिनीत अमीर और शक्तिशाली बड़े ठाकुर की एकमात्र भतीजी थी, और वीरेंद्र सिंह की बेटी जिसे कुलभूषण खरबंदा द्वारा अभिनीत छोटे ठाकुर के रूप में जाना जाता है, जिसका चमिया के साथ एक गुप्त संबंध है। उदार ठाकुर ने देवधर को उच्च अध्ययन के लिए शहर जाने में मदद की। 8 साल बाद देवधर अपने गांव लौटता है, जहां उसे पता चलता है कि मनोरमा बड़ी हो गई है। उसे फिर से देखने के बाद देवधर प्यार में पड़ जाता है और उम्मीद करता है कि मनोरमा के पास भी उसके लिए भावनाएं हैं। हालांकि मनोरमा में पारस्परिक भावनाएं नहीं हैं। जिस दिन देवधर बड़े ठाकुर से उसका हाथ मांगने का इरादा रखता है, जिसे वह गांव के सभी बुजुर्गों में सबसे व्यापक दिमाग वाला मानता है, वह कुंवर नरेंद्र प्रताप सिंह मनोरमा के होने वाले दूल्हे से मिलता है, जो न केवल मनोरमा के परिवार से अमीर है, बल्कि मनोरमा भी उस आदमी के प्रति अपना मोह व्यक्त करती है। देवधर अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं करता है और केवल वे व्यक्ति जो इसके बारे में थोड़ा विचार रखते हैं, वे उसकी चचेरी बहन राधा और मनोरमा की मां छोटी मां हैं।
कुंवर नरेंद्र प्रताप सिंह मनोरमा से बहुत प्यार करता है, लेकिन शादी के तीन दिन बाद एक सड़क दुर्घटना में उसकी मृत्यु हो जाती है और वह विधवा हो जाती है। अपने ही घर पर उसे छोटी माँ और बड़े ठाकुर के विरोध के खिलाफ सिर मुंडवाने के लिए तैयार किया जा रहा है, तभी कुंवर नरेंद्र प्रताप सिंह की भाभी राज रानी हस्तक्षेप करती है और मनोरमा को अपने साथ ले जाती है, जहां वह धीरे धीरे अपनी राज रानी और उसके बेटे की मदद से अपने जीवन को एक साथ जोड़ने की कोशिश करती है। लेकिन एक दिन उसके देवर राजा वीरेंद्र प्रताप सिंह द्वारा उसका बलात्कार करने के बाद वह अपने माता-पिता के घर लौट आती है। जब देवधर को स्थिति का पता चलता है तो वह मनोरमा के जीवन को फिर से बनाने और उसके चेहरे पर मुस्कान लाने के लिए काम करता है। देवधर जीवन और प्रेम में अपने विश्वास को पुनर्जीवित करने के लिए दृढ़ है। ऐसा करने में उसे अंततः अपने पक्ष में पुरानी परंपराओं और रीति रिवाजों से लैस शक्तिशाली ठाकुर के क्रोध का सामना करना पड़ता है। मनोरमा ने केवल अपनी मां को अपनी विधवा जहाज के बाद की घटनाओं के बारे में कबूल किया था। उसका देवर और पिता दोनों देवधर के साथ उसके संबंध के बारे में क्रोधित हैं और देवधर को मारने और उसे अपने ससुराल के महल में वापस जाने के लिए मजबूर करने की कसम खाते हैं। गांव में एक लड़ाई शुरू होती है और अंत में वे दोनों फिर से मिल जाते हैं।